Bhadrakali TV में आप सभी का स्वागत है। पितृ देवता के बारे में बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है। जो पितृ देवता होते हैं वो हमारे कुल के देवता होते हैं, जो हमेशा हमारे आसपास रहते हैं और हमें दिखाई नहीं देते। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि जो हमारे पितृ देवता हैं वो हमें सपने में सपने में किसी न किसी रूप में दिखाई देते हैं और हमें कुछ ना कुछ बातें बता के जाते हैं, लेकिन हम उन चीज़ों को आभास नहीं कर पाते कि हमारे पितृ देवता हमें हमें दिखाई दिए हैं और हमें ये बात बता के गए हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब हम सोए हुए हाथ होते हैं तो हमें हमारे पितृ हमारे पितृ किसी बुजुर्ग के रूप में दिखाई देते हैं और वो पानी मांगते हुए दिखाई देते हैं। अगर आपको कभी भी ऐसा सपना आए तो आप सोच लेना कि आपके जो पितृ हैं वो प्यासे हैं और उनके लिए आप तुरंत उस कलश को देखें। अगर उस कलश में पानी नहीं है तो उस कलश को पानी भरे और उसमें गंगा जल के छींटे अवश्य लगाएं, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो हमारे पितृ हैं वो काफ़ी प्यासे हो रहे हैं और उनके लिए हमें कलश रखना बहुत ज़रूरी है। नंबर दो बात, अगर हमें सपने में अगर हमें सपने में जो पितृ देवता होते हैं किसी भी बुजुर्ग के रूप में या बच्चे के रूप में कुछ दे के जाता है, कुछ दे के जाता है, तो ये समझ लो कि आपका जीवन सुख समृद्धि से भर गया है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि आपके पास किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी, आप हमेशा मालामाल रहोगे। अगर आपको सपने में कोई कुछ दे के जाता है, अर्थात अगर सपने में अगर कोई बच्चा व्यक्ति आपसे कुछ लेके जाता है तो ये आपके लिए अशुभ बात है, क्योंकि ये अच्छी बात नहीं है। आप किसी चीज़ को आप उसको दे रहे हो, मतलब घर से वो चीज़ लक्ष्मी को आप लौटा रहे हो या किसी भी चीज़ को आप घर से निकाल रहे हो, तो सपने का विशेषकर ध्यान रखें। जब भी आपको सपने में कुछ भी दिखाई देता है तो आप उसका आभास अवश्य लगाएं। यदि आपको अमावस्या से एक दिन पहले ऐसे सपने आते हैं तो समझ लेना कि हमारे पितृदेवता कुछ ना कुछ हमें बता के जा रहे हैं। जय पितृदेव।